नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि anxifly tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, anxifly tablet को कैसे लेना चाहिए और anxifly tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि anxifly tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि anxifly tablet को लेने के बाद कितनी देर बाद नींद आनी शुरू हो जाती है और कितनी देर तक anxifly tablet का असर रहता है। anxifly tablet का उपयोग डिप्रेशन होने पर और एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए anxifly tablet का उपयोग किया जाता है। anxifly tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर anxifly tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी anxifly tablet का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। एंजाइफ्लाई एक ब्रांड नेम है। anxifly tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। anxifly tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्लोनाजेपाम 0.5 mg और एसिटालोप्राम 10 mg होता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि anxifly tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। anxifly tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर anxifly tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह दे सकते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर anxifly tablet को सुबह के समय भी लेने की सलाह दे सकते हैं। anxifly tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको anxifly tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों में anxifly tablet को लेने के बाद एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर नींद आनी शुरू हो जाती है और anxifly tablet का असर छह घंटे से लेकर बारह घंटे तक रह सकता है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में anxifly tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में anxifly tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, पसीना अधिक आना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना, बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट से गैस निकलना और उबासी आना आदि side effects anxifly tablet की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा anxifly tablet की वजह से याददाश्त कमज़ोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त होना या कब्ज होने की समस्या हो सकती है। लंबे समय तक anxifly tablet का सेवन करने की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। anxifly tablet को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद न आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। महिलाओं में anxifly tablet की वजह से उनके मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं। anxifly tablet की वजह से पुरुषों की सेक्स करने की इच्छा कम हो सकती है और सेक्स के दौरान सीमन निकलने में देरी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि anxifly tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। लंबे समय तक anxifly tablet को लेने से anxifly tablet की आदत पड़ सकती है, इसलिए anxifly tablet को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने anxifly tablet को लेने की सलाह दी है। anxifly tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और anxifly tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि anxifly tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है। मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने पर, लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और आंखों में ग्लूकोमा होने पर anxifly tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना anxifly tablet को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को anxifly tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे क्लोनाजेपाम या एसिटालोप्राम आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को anxifly tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए anxifly tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर की सलाह के बिना anxifly tablet को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका anxifly tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।